हलो वेलकम बेक तो दे यूट्यूब चैनल आज मैं और टैना आए हैं मनुका सिटी के एविंट सिनिमा हॉल में एक्चुली वी प्लैन तो एक्सपिरियंस सम्थिंग हेर तो सोचा कि जो भी एक्सपिरियंस हम लोग कर रहे हैं तो आप लोगों के साथ शेयर कर लिया जाए तो बस आओ चलते हैं शेयर करते हैं अपना एक्सपिरियंस आपके साथ अरे भाई ایک फोटो तो बनती है ऐस्तावण साल के जवान के साथ और मैं तो शारुक की बात कर रहा हूँ, मैं तो अभी 24 का हूँ अब जब तक मैं टिकेट की क्यों में खड़ा हूँ, तब तक सोच लेते हैं, खाना क्या है एक्चली टिकेट्स तो हम लोगों ने ओनलाइन बुक करवा ली थी, बस अब स्कैन करवा के टिकेट्स ले लेते हैं सबसे पहले टिकेट्स हम लोगों को पड़ी हैं 68 डॉलर की, अगर इंडियन करंसी में हम लोग बात करें तो 3500 रुपे की लग बग और पॉपकोर्न एंड कोल्डरिंग हम लोगों को पड़े हैं 17 डॉलर के, अगर इंडियन करंसी में हम बात करें तो वो है 850 रुपे लग बग ये टिकेट्स हम लोगों को महंगी इसलिए पड़ी हैं क्योंकि हम लोगों ने बुक किया है डे बेड चेर पर बैठके तो मुवी हम लोगों ने बहुत देखी है बट आज देखते हैं लेट कर मुवी थेटर के अंदर और हाँ ओनेस्ट रिव्यू के लिए रेडी जरू रहिएगा अब ये सारी टिकेट्स मैंने खरीद ली है सच में हरे नहीं मजा कर रहा हूं वीग डे है इसलिए ये सब सीट्स खाली पड़ी है दो पिलो बैक पर दिये हुए इन्होंने कमफट के लिए और एक पिलो मिडल में भी दिया हुआ है और साथ मैं आपको दिये हुए साइट स्पोर्ट्स अगर आपको पॉपकोर्न या अपनी कोल्डिंग रखनी होता हूँ अब टाइम आ गया ओनेस्ट रिव्यू का तो सीरियसली एक बात बोलता हूँ एक्सपिरियंस करने की खुशी तो है बट इतनी आगे से मुवी देखने का मज़ा नहीं आया कमफर्ट बैड में तो है बट मुवी देखना इतनी आगे से कमफर्टेबल नहीं है तो इतनी जवर्दस थी कि टाइम का पता ही नहीं लगा तो मिलते हैं अपनी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए तक यू बगाई झाल